अगली सुपह नमल यूनिवस्टी की विसाय सिंची ती का पता दे दी नी, क्लास शुरू होने में भी आदा कंठा था, सिनिया हाकिम कोचिंग का काम लिए सबसाथ जार प्या गई, गेरे नीले रंग की कमी शलवार में मुल्पूस, उससे बालों को सकती सिपान रखा था, सर आने से मेधी कंबी चलता हुआ आ रहा था, सफेट ड्रेस शर्ट के ओपर स्यागोट और स्याही बेंट, जमकदार चोदे और सलीके से बने बाल, हाथ में हमेशा की तरह ब्रेंडिट वाच, चेरे पर संजी थी, आज मेधी कंबी एक अलग इनसान था, वो आज चलता पिर ब्रेंड लग रहा था, जीनिया का पेट त्यार दिल चाहा था, वो यूही तूर रहे, आज वो इतना शाहाना था, कि उसके करीब आने से बेचेनी हो दी थी, वो करीब आका रुका, जीनिया पलक चपके बगेर उससे देख रही थी, वज़ा कोई कशिश नहीं थी, अज पहली बार आपको आपके असल में देख रही हूँ, आज पता चला, आप कितने अमीर, कितने शाहाना है, हाँ वाकई, मैं बहुत अमीर हूँ, बहुत शाहाना भी मगर, ओ प्लीज, अब ये मत कहीगा कि पैसा हुशी नहीं देता, अमीर इंसान के मसायल भी बहुत होत हुशी देता है, और उस अजादी और मोगे का सही समाल हुशी देता है, एक ही बात हुई नहीं, आपको बस शोग होता है, बातों को मुश्किल बना देनी का, मौवाके और अजादी कैसे हुशी देते हैं, मेरी अपने उस प्रेंटिट सूर समेट नीचे उसके सामने बैठ मेरी अजादी मेरा ट्रेविल है, मोका ने मोमालिक, ने हमोसम नहीं जगाए, तुमने कभी सर्मा की पहली परवारी देखी है, मेधी कंबीर ने देखी है, तुमने हजां के पत्तों से भरी लंदन की सड़के देखी है, बारिश में भीकता लाहोर देखा है, कैलिफोर्निय की कर्मी देखी है, सुजिल लेंड की वादियां देखी है, रोमा की तारीख देखी है, युनान के सफेद घर देखी है, गुतले और सफेद पानी का संगम देखा है, अमेरिका की रोशनियां देखी है, तुर्की की हुपसूर्थी देखी है, स्पेन की उंची तारीखी इ देखी है, क्या तुमने जर्मनी की अमाराद देखी हैं? हदम हो जाए जब हवा तुम्हारे चेरे पे थपेड़े की तरह लगती हो उससे आंखे बंद करके खोली तुमने कभी आइस स्केटिंग की है जब यह हुई पर्फ पे जब तुम हर फिकर छोड़कर कोल चक्कर लगाओ यह होती है जिन्दगी जब कई सो फिट की बुलंदी से एक रसी के सहारे तुम हुद को वादी नदी पहाडों की तरफ भैंक देते हो यह होता है रिस खुशी कई कई दिन पहाड सर्थी परफ में सर्वाइव करना यह होती है जिन्दगी क्या तुमने एरफलून में बैटकर हवाओं में बुलंद बैटकर खाना खाया है क्या तुमने ऐसी जिन्दगी जी है उससे जीन्या की चेरे पे नसे जमा कर पूशा वल्ला वो तन सही करा था वो बस तंग पर जा था वो बस अपने असल को मिस करा था उसके चेरे पे असरती बस सावीद हुआ प्रेवलर साब की इस मुल्क से जाने का वक्त हुआ जाता है मुझे ये सब क्यों बता रहे हैं यखिनन आप इस वक्त इस प्रेंडिट सूट में इस मेंगी खड़ी के साथ मुझे ये सब बताने नहीं आए मेरे जिन्दी भी बहुत मसाइल है जीनिया हाकिम जिनका जिकर मुझे पसंद नहीं मेरे पास कुछ हुशियां थी कुछ कमफर्ट मॉमेंट से जिनको मैंने कहीं कैद कर रखा था वो रुका मुल्तेजी नसर उसे देखा मेरी यूएस भी तुम्हारे पास है प्लीज मुझे वो वापिस कर दो तुम नहीं जानती लेकिन वो मेरे लिए बहुत कीमती है बस यही कहा उससे और फिर उटखड़ा हुआ सेनिया पेतासर नसूस उसे देखती रही आपने उस दिन कहा था यह आपका एक दचस्तू से जिसे जान लिया तो अदम हो गया क्या सच कहा था मेरी धंग्या आगों के आगे अनीसा कंबीर का चेहरा उबरा दिल से विखते आठ टी सुठी थी हाँ, लेकिन उसका तुम से क्या थालूग हम एक मर्द को क्यों ढूण रहे है वो कोई ओरत भी तो हो सकती है वो रोगी, मैं जूस को नसरों से मेरी कंबीर को देखाँ मेरी कंबीर, सहाब आपकी दाकूप कार एक ओरत भी हो सकती है कई लबहे मेरी प्रोसेस से ही कर सकाँ बसाएं यक्तम उसका दम खोटने लगी थी तुम ऐसा कैसे कह सकती हूँ तुमने उसकी आवाज सुनी थी वो एक मरदाना आवाज सी हम दोनों ने वो आवाज सुनी थी जो उससे सुनानी चाही थी लेकिन उसका भेट खुल चुका है उससा, खुशी, मुहबबत, नफ्रत, जस्वाद है जस्वाद आपके अंदर के असल को बाहर ले आते हैं जैसे उस सिन उस सड़की के जस्वाद उसका असल बाहर ले आए थे यानि तुम कहना क्या चाहती हो जल्दी बोलो मेदी की रंकत नुचर रही थी जहरा हदर नाख हद तक सफेद पर जोका था उस रोज, जब उससे आपको कोली मारी थी तब वो उससे से कुछ कह रही थी उससे से ज़ादा उससे सत्मा था आपने शादी की बात की थी और वो ट्रिगर हुई थी क्योंकि यहां तो वो शादी नहीं कर सकी थी या फिर आपने उससे शादी नहीं की थी मेरी शल रही क्या उससे आवाज से बदलने का फ़न आता है वो मल्टी टेलेंटिट है उसके जसामत मर्दाना है और कंदे मस्बूत शायद वो को हवाजा सरा हो या फिर शायद वो बोलते हुए रुखी पुर्षोष नजरों से मेरी को देखा आपके सर्गल में कोई मिमेकरी करता है या कोई मुतात्त आवाज से निकाल सकता है या हदीबान आवाज को आवाजे बदलने का फ़न आता है उसके हलक से फजी वजी आवाज सिक ली चेहरा सफेद बढ़ चुका था आँखे नीम मुड था मेंदी कंपीर के जिसम से सास निकल चुका था लुंच टाइम पे वो होस्टल वापिस आ चुकी थी और इस वक्त उस अपने कमरे के यूपीएस के चार्चर डिवाइस को खोले बैड़ी थी सफेद खोला गुर्टा खुले हुए बासू बालू का उंचा जोड़ा जिसमें पेंसिल अटका रखी थी बलंग से नीचे फर्ष पर बैड़ी जीनिया हाकिम एक पर भी एक मिशीन को खोले हुए थी उसी बल बातरूम का दर्वासा खोला और शेसल बाहर आई सिया टी-शिर्ट और ट्रोजर में मलबूस बालू में बुलिया इटका रखा था तुमने कैस कंबीर के बारे में काफी कुछ बताया मगर ये वाइरिस कौन है जिनिया ने नट को जोड़ते हुए पूछा बालो को दोलिय सहसाद करते शेसल के हाथ एक पल को थम गए मैंने उस रोज तुम्हें तुम्हारी दोस्ट से बात करते हुए सुना था जिनिया ने इसाफा किया उससे शायद तुम्हारा कोई रास खोला था मैं जानना चाहती हूँ क्या तुमने उसे इसलिए छोड़ा था शेसल धीरे से अपनी पलंग के एक सिरेप पर वैठ गई तुम ये सब क्यों जानना चाहती हूँ तुम्हें क्यों लगता है कि मैं तुम्हें कुछ बताऊंगी जीनिया नट चोड़ चूड़ चूड़ थी अब वो चारजर उठाए स्विचपोर्ट की दरफ आई रास हमारी डार्क साइड होते हैं जैनम उन्हें रास रहना चाहिए है न जीनिया रुक से गई बताऊ जीनिया हाकिम या तुमने कभी किसी को राजो के खुल जाने के डर से छोड़ा है या फिर दुनिया में शेजल सिंसन वाहिद बेवकूफ है जीनिया के लिए आसवास की सारी दुनिया चंपल की धंग गई वो किसी और के भेट खोलने चली थी और इस वक्त उसके अपने भेट खुल चुके थे दोस्त को वो ही राज पता चलने चाहिए जो हम सुनाएं वो नहीं जो से दूस्तों को सुनाने हूँ उनकुसे भरसों में कभादर इतना खुशाल और तरक्की की जाने कामसा नहीं था उन दिनों कभादर पस्वन्दा था स्कूर से चुट्टी का वक्त था मेट्रिक स्टूडेंट सीनिया हाकिम और उसके दोस्त अलमास गोहर अपनी हमोवर लड़कियों के साथ अपने अपने घरों को जा रही थी अलकी आस्वानी रंकी वर्दी के साथ बड़ी बड़ी चात्रे पहने जीनिया और अलमास कली में दागिल हुई तो मरवतन जीनिया ने उससे अपने घर आने की रावते डाली गर्मी पेता हाशा थी और प्यास सा अलमास इस पेशकर्ष को ना टुकरा दे हुए उसके साथ घर में दागिल हुगी मगर जो मनसर उननों देखा वो कया मच जैसा था हूँ हाकिम नवाब हाद में हंटर लिए पेधरदी से अपनी भीवी के जिसम पे बरसा रहे थे जो लसी दूप में फर्ष पे अत्मो इसी औरत के लवों से कहरा तक निकलना बंद हो चुगी थी जीनिया ने बेक्तिया दिवार का सहारा लिया आंखे पानी से बढ़ने लगी थी उससे मुड़कर अपने साथ करे लड़की को देखा और एक लम्हा बस एक लम्हा चाहिए होता था उससे हास को आम कर देने के लिए और वो कर चुकी थी क्लास में उस्ज्जा की नज़र में सिनिया का एक मुकाम था वो उसका भीट पाचु ही थी मगर उससे खोलने से पहले सिनिया उससे दूर हो जाएगी मैं उसके लिए बहुत हास्ती मैं जानती थी मेरा रास इस समाल नहीं किये जाएगे लेकिन मेरे दिल के एक गोने में शक्त था, मैं उसके साथ हमेश्य मुखलिस रहना जाती थी, हमारा तालुक क्रिस्चल क्लियर था, मेरे वहम ने उसे धुनला कर दिया, अगले तीन दिन सीनिया स्कोल ना जा सकी थी, बहाना अम्मा की तपेधरा भी का था, मगल असल बात ये से अलमास तो लड़कियों के साथ खड़ी हसस करवाते करती दिखाए थी, जीनिया को शक वलके यकीन हुआ, ये बात उसी ही थी, करीब आने पे उसके कान भी बस अपने नाम की बुकार बढ़ी, और फिर अलमास बोलते बोलते चुप हो गी, जीनिया उस वक कुछ ना बोल तुम उन लड़कियों से मेरी बात कर रही थी, है न? उसके इस गदर काटडार लेजे पर अलमास को हरत हुई, मैं तो हर दूसरे इंसान से तुम्हारी बात करती हूँ, क्या हो गया है? तुम उन्हें पता रही थी, कि मैं स्कूल क्यों नहीं आई? तुमने उन्हें क्या ब पकड़ चुका था, जो जल्दी उनके तालुक को कोकला कर देनी को दयार था, मेरे दिल में शका आ गया था, मैंने कभी इत्बार करना नहीं सीखा, उससे मुझे बचाना चाहा था, लेकिन मैंने उससे दूसरी की, सैनिटी की हादिश छोड़ दिया, सीनिय की अवास इतनी का जिकर हो था, कपड़ों जुल्री की बाचिर थी, हाँ देखेंगे केकर डाल देती, अलमास उसका ये रवाया समझने से खासे थी, मगर हामोश थी, सीनिय यही करती थी, वो तालुक तोड़ते वक्त अगले को इतना सिच करती थी, कि वो खुद आये और उससे कहें, कि ब मुझे भी पता चले, तुम इतने दिनों से मुझे एकनूर कर रही हो, मेरे साथ होते हैं, मेरे साथ नहीं होती, मैं बात करती हूँ तो जवाब नहीं देती, क्या तुम चाहती हो, मैं तुम्हें छोड़ दू, तो छोड़ दू, इससे मैसा मसला क्या है, अलमास सोड़ना भूलकर उसे देखे गई, दुनिया की नाया पत्रों के मेलाव से बनाया होगा, सीनिया का दिल, क्या तुम्हारे लिए इतना आसान है, किसी तालुक को हतम करती न, सीनिया चनल में उसे देखती रही, फिर यक्तम उसकी आँखों से हर तासुर गाइब हो, वह वहां बस सफ इसे में जीनिया के चेहरे की रंगत मुद गहा हुई, तुम वक्त लो, मुझपे दुबार एत्बार करने के लिए, मैं सारी जिंदी तुम्हारी एक पुकार के इंतसार करूँगी, गीली आंके रगड़ती, वह उसे क्या कह गई थी, उसका अंदासा अलमास गहर को नहीं जीनिया कहीं लमए सागे रही, उसका दिल तूटा था और बहुत बुरी तरा तूटा था, मैं उसके साथ रहती लेकिन उस पर एकीन न करती, तो यह मुनाफकत होती, मैंने उसे छोड़ा, क्योंकि मेरे साथ मसाइल थे, अकिकर यह है, कि मैं आज भी उसे मिस करती हूँ, म उनका कॉलेज हैं पहला दिन था, साइंस क्लास में बैठी सेनिया हाकिम अपनी क्लास वैलों से रस्मी कुफ्तूख कर रही थी, जब उसे अलमास अपनी और आती रिखाई थी, उसके चेहरे पर मुसको राट थी, और उसके अंदास में गरम जोशी, यह हमारी क्लास नहीं ह उसका दारूफ थी सिखरवाया था, यानि वो उसके तरफ कदम नहीं बढ़ा रही थी, उन दोनों ने एफ़े करना था, लेकिन वलमास से दूर होने के लिए कुछ भी कर रही थी, वो भी जीनिया हाकिम की दोस्ती, इतनी अनात उसमें भी थी, या फामुशी से कदम मोड ले थी, बगएर कुछ कई पीचे हट जाती, उससे जीनिया अजीज सी, मगर अपनी खुद्दारी से जाता नहीं, जीनिया को दोस्ती अजीज सी, लेकिन अबबास से जाता नहीं, उसकी एक कई हुई बात उसके अबबाद की इमेश को परवाद कर सकती थी, मैं तुमारे पलटाने के इंतसार करूंगे जीनिया हाकिम, जाते वक्त उसके आंके कहती थी, मैंने छोडने वालों को कभी पलट कर देखा ही नहीं, आंके मोड लेते वक्त जीनिया कदा मा कहता था, और दिल, आन दिल में टी सुड़ी थी, वगर दिल की परवाग इसे थी, आल में स्व पुल चुके थे, उन्होंने जुबान से कुछ नहीं कहा था, जही इन लोगों की एक आसेत होती है, वो आंके पढ़ लेते हैं, और फेर जान लेते हैं, जैसे आज उन्दोनों ने जान लिये थे, मनासिर बतले, उनिवस्टी की इमारत गाइब हुई, काड़ी की ठंड़क का रहा था, तभी सीने पर हाथ मारता था, उसे सा इनि में दिक्कत सी हो रही थी, उसके साथ बैठा कैस अपने मुपाइल पर कुछ टाइब कर रहा था, सरसरा से देर बात कीसी को की के लिए ताँ, आज कैसर में टेka की दुनिया अपना लोहा मन वालन लोशू का घुसर ह हैं तो कपड़े बनाने वाले और डिसाइन करने वाले आजकर लड़ते नहीं डील कर लेते हैं यानि अगर कैसम टेक्सचाइल किसी मुल्क से कपड़ा तरा मत करवाए कगी तो एक धान का अंदाज पंदरा सो देगा अब अगर बेस कलेक्शन उसी धान का दो हजार देनी लि नहीं बनते हैं इन संजीदा मसाइल को छोड़कर हम कहानी की तरफ पड़ते हैं तुम इतनी बाकाइदकी से कभी स्कूल भी नहीं गए यूनिवस्टी में ऐसा क्या है नसे मुबाइल पे जमी थी और सवाल में ती से किया गया था जिसका जवाब अलवत्ता नहीं मिला हू क्यों क्या तुम उस लड़की से मेरी शादी करवा दोगे बेजार ले जाँ मैं उस लड़की और तुम्हें बकाइदा फांसी तो लाँगा ताके रवाया तोड़ने वालों को सबग मिल सके अपने बारे में क्या है तुम्हारी भी एक अदद मंगेतर है जिससे शायद करें तुमसे कहा था मैंने किस मामले में मत पढ़ना इस पे तुम्हारा साया पढ़े मैं ये भी बरदाश नहीं करूँगा ओकी ओकी कूल डौन वैसे वो मेरी भावी होगी इतना सीरिस क्यों हो जाते हो तुम मेती तुम उस लड़की से उसके जिकर से भी दूर होगे तु उसे मेधारी और कैस से भागने वाले इंसान था और कैसम उसकी कमर पे लदा भोज काश-कुछ तालूकार से मेधारिया और इंसानों से दसपरदारी अरसान हो दी वो भी गाड़ी से उदर था कि मुबाईल की रिंग टून ने उसके तवच्चा की जी असल कॉलिंग के अल वो तुम्हारे सारे तोफे दे जाएगा। तो मैं बच्चों से बात करने की तमीज जितनी जल्दी हो सके सीख लेनी जाएगा। वो दुनिया खुद बहुत मढ़ने लगती थी। वो दोनों एक दूस्य का मस्पूर सहरा थे। और वही एक दूस्य के पैरू से समीन भी खीन सकते थे। एक दूस्य का अगर साइबान थे। पर एक दूस्य को चुलसाने वाले भी खुरी ही थे। उन्हें लोगों में हमारा आधा और पी था। वो दूनों अंदर दागिर हुए तो कहीं लोग उठ उठकर उनसे मिलने लगे। मुसाफा हुआ कले लगाया गया। कुछ देर बार सामने चलती स्क्रीन के आगे खड़ी। सारा प्रेसेटेशन दे रही थी। मुल्क के नामवर कारोपारी डिसाइनर्स उसे खोर से सुन रहे थे। पिछले साल जो सिल्क मंगवाया गया था। उसमें हमें सिर्फ और सिर्फ नुकसान हुआ। एहमदहान ने कैसम से दुखने दाम पे हरी था। नवीर अन्जुम ने अपने तलुकात इस्सवाल करते हुए कैसम से दीन को ना कम कीमत में हरी था। और जन्जबील ने मैयार की बजाए तादात को फोग्या देते हुए। सस्ता सिल्क मंगवाया जिसे जाहरे उनी की सांग को नुकसान हुआ। सारा बोलती हुए रुखी नजर उठाकर सारे में देखा। उसी करदन पे हलका हलका पसीना था। उससे कैस को देखा। वो नर्विस हो रही थी। कैस उसे देखकर मुस्कुराया। अपनी जेवसिक लुपसिक निकालकर उसे दिखाए। फिर उनियों को कोल करके तीन उंगलियां बाहर निकालकर सबर्दस। वो जैसे सारा ने बामुश्किल अपनी मुस्कुराट चुपाए। इत्मात बाहाल हो चुका था। वो कम बोलता था मगर अच्छा। वस्ता कभी कपार देता था। वगर यो कि फिर तुम बोलंदियों की तरफ जाने की खौईश करो। हल क्या हो सकता है इस सबका। वो रुखी सारे में नज़र दोड़ाई। आप से एक तलाफात को एक तरफ करते हैं। अगर कैसम एक तान का 10,000 देगा। तो आप भी 10,000 देना होगा। अगर कैसम मेहार लाएका तो आप भी अपने लिए मेहार का इंतहाप करें। हमारा मुकाबला आपस वे है। फिर दूसरे लोगों को अपना फायदा उठाने क्यों दे। अगले हपते पीजिंग में सेमिनार है। और कैसम का सहलाना खरीदारी का वक्त। अगर आज आप सब यहां पॉंट्रेक्ट करने के लिए रासी हो जाएं तो हम आगे बढ़ सकते हैं। अगर फिर आपको कोई नुकसान भी हो तो वो माली नहीं होगा। साख नहीं डूबेगी। बस भे आपको सिफ कैसम से आगे जाने की तक तो करनी होगी। जो के बेकार है, कोई कैसम नहीं बच सकता। वो पार्षय यहीं नहीं बना था। वो ला मुझे ऐसे सिल्दत और सक्तियां छेल कर आया था। हम इस माहिदे पे रासी हैं। लेकिन हफते बाद बीजिंग में होने वाले सेमिनार का दावत नमा हम सब के बास है। कैसम से कोन जाएगा। सुर्वाई बालू और तराशीता नकोश वाली समया हमीद की बात पर सबने साहिल आया। फिर पुरुकी नसु से मेरी को देखा। वहला एक ट्रेवलर के इलावा कोन जा सकता था। सब लोग कैस के जवाब के इंतिसार कर रहे थे। दूर कहीं मेरी जाता था। उससे भेजा जाये ताके वो एसल से मिले। मगर मीरा को यह एकीन रहे कि वो उसके लिए नहीं आया। उसलंबहे उसके मुबाल पर एक पेगाम आया। आप नहीं कहा था, मुझे बुलाना। मैं तुम्हारे लिए आऊंगा। क्या आऊगे। अंग्रेजी में लिखा टाइपोस से वरा परिगाम पढ़ते कैसे सर उठाया। मैं जाऊंगा, मुझे ही जाना चाहिए। वो बच्ची उसे कुट्णों पे भी ला सकती थी। वो उससे दूसरे मुमालिक का सफर भी करवा सकती थी। आज कैस से इत्राफ किया था। लोग अप कुछ कह रहे थे। कैस मतब उसकुराइट के साथ सब सुन रहा था। उस सारे वक्त में किसी ने मेरी का चेरा नहीं देखा था। वो तारीक बढ़ चुका था। उनाहों कि स्यारात की दरा। वो बलाज के साथ बहुत पिस हॉस्चल जा रही थी। बलाज उससे रुसाना एकैडमी के बाहें मिलता था। वो फिर होस्चल तक वो दोनों साथ आते थे। मुबाइल की घंटी रिंग ट्यून ने जिन्या हाकिम के दोच्चा अपने जाने मुफसूल करवाई। उससे नाम पढ़ा। अधा कॉलिंग। कॉल एटेंड करते ह। उससे मुबाइल का आंसे लगाया। जिन्या ने अपने साथ चलते बहलाज को देखा। वो इशारे से उसे अपने साथ होने से वाना करा था। उससे गहरा सांसियों मेरा नाम सीन्या आगे मैं। सीन्या बशर नहीं भाई हूँ बाई बढ़ाइ बन कर हो। बाप बनने की जुरत नहीं है। मैं तुम्हारे टांगे दोड़ दूगा। मेरे साथ जबान चला रही हो। बड़ा भाई हूं मैं तुम्हारा बागी अलवाद जीने की समातू तक नहीं पहुन सके वो कॉल काट चुकी थी औस चल आगया था उसे थकी थकी नसे उठा कर बलाज को रिखा मैं जूट बोलते बोलते थक चुकी हूं बलाज ये सब कफातम हुगा बलाज ये बगेर कुछ कहे बस आँखे चपका कर उसे तसली दी बस चल सब कुछ फिक्स कर लूँगा मैं तुम्हार लिए आइसाइशाद लाऊँगा वो सारे जिनकी तुमें जुरूरत है मैं अपने लिए आइसाइशाद हुद जमा कर सकती हूं मुझे आप से चुचाहिए वो बस साफुस और बेहोफी वाला साथ है वो भोल करूँगी कंदे पे बैक को तुरूस के हूं मैं उमीद रखूँगी अगली बार आप मसाइल के हल समय था है वो कहकर अंदर चली गई बला चुके हुए कंदू से आगे बढ़िया हूं उसे खर जाने के लिए बसों में खुआर होना था अपने कमरे में लैपटॉप के आगे बैटी सीनिया हाकिम के सामने स्क्रीन पे बशर नज़र आ रहा था उसके नज़र सेनिया पकम उसे कमरे पे जाधा खोर कर रही थी सोना किसका है बशर तुम्हारा या मेरा इस वक्त मेरा शोहर दूस्से मुलक में है उसे पैसु की जुरुष है और तुम मुझे मेरे ही शोहर को पैसे देने से मना कर रहे हूं वो भेजार हुई थी बशर आके खो बेठाओ सिंचीत की से कहना शुरू किया हूं शादी की शुरुवात में शोहर पे जिम्मेदारिया डालनी जाएं तब भी जब जुरुरत हो और तब भी जब ना हो जाहे एक या दो हजार का हर्चा करवाओ मगर करवाओ जरूर तक इसे मालूम हो सके उसके जिन्दगी में एक नहाई दाफा हो चुका है मैं तुम्हारे तक्रीर में इंट्रस्टेड नहीं हूं बशर उसे चुला कर वशर की वाद काड़ी वशर तामूल से उसे देखता रहा हूं शादी के शुरुवाद में शुहर को माली मदद नहीं देनी जाए ना बीवी को ना बीवी के घरवालों को अब बसे रकम देकर पहले ही सरचड़ा चुके हैं अब तुम मजीद सरचड़ा होगी पता है अधा जब मेरे सेन में बलाज को पैसे पेशने का हया लाया हूं तब सबसे पहले खयाल तुमारा आया था हाँ मैं जानती हूं तुम जान दे दोगे मगर अपना पैसा नहीं मगर मुझे यखीन था तुम मेरी बार समझोगे क्योंके बर्षर सीनिया हाकिम का वाहिद दोस है उन दोनों ने बायाग वक्त हो रहा है और दोस वो होदा है जो मुसीवत के वक्त मश्वरा नहीं साथ दे तुम दे रही हूँ या नहीं बशनी गहरी सास सी दो बहनी थी उसकी लेकिन सीनिया किस आगे वो हमेशा हार जाया करता था और उसे ये हारना पसंद था तुम्हारा सारा सोना अम्मा के पास है मैं कैसे मांगूगा और अगर मुझे मिल भी गया तो मुझे गैरत नहीं आईगी उसे बेचते हुए सबसे हैं बात कौँच पेट की हल्गी है वो सब को बता दीगी वो अब भी उसे बाहा सकना चाता था मैं सब सेट कर दूँगी तुम बस जाना सोना बेचना और पैसे बेचे न वो तुम्हारे साथ अच्छा है न ब्लैक मिल तो नहीं करता खहीं उसे पैसे लाने को तो नहीं कहा अपनी बेहन के मामले में वो सारी दुनिया पे शक कर सकता था अच्छा अगर वो मेरे साथ बुरा हुआ तो तुम क्या कर लोगे यानि अगर किसी भी लड़की का शोहर उसके साथ बुरा करता है तो क्या किया जाए वो आजर से बाद यो उससे बाद कर रही थी देल हलका होने लगा था करना क्या है उसकी हबा रखवाओ और दो बंदे भेजकर उसे बिटवाओ अगर उस इस सरह भी नाम इंसान का बच्चा बने तो फिर होकी और पल्ले ले जो सर भोड़ दो टांगे तोड़ दो मसला हल चुट्कियों में हल निकाला था उससे सीनिया सस्काइब होरी होने लगी जेरा सुर्क और आंखों में पानी पढ़ने लगा और अगर वो फिर भी ना सुधरा बल्कि और भी घड़िया तो फिर दोनों टांगे तोड़ दो फिर भी ना सुधरे तो हर रोज टोशर की मिकदार भढ़ा दे जो मर जितना भी मर्द बंजर दर दूसे इंसान का बच्चा बना देगी वो इतना संजीदा था कि हन नहीं और सीनिया के कहके पूरे होस्टल को सुनाई देने लगे थे एक बच्चर था जिसके साथ वो हस भी सकती थी और रोबी उन दोनों का तालुक बगेर फिल्टर एक था रोज कैसी है थोड़ी देर बाद उसे सिंजीद की से सवाल किया हूँ बच्चर ने कहीं सांस थी अजाब है मेरे सर पे मसलत कर दिया है अब जेल रहा हूँ लापरवासा जवाँ सीनिया दबादबा मस्कुर है बच्चर की आँखे उसका हाल बदा रही थी अगर इतनी ही अजाब है तो जान चुड़वा देते हैं तुम्हारी क्या ख्याल है भुदा को होफ करो वो मुझे जिन्दा दफन करते हैं अगर उसे सुन भी लिया बच्चर ने कानू को हाथ लगाया अच्छी है और मुझे भी अच्छी लगती है अब और क्या कहूँ मैं अब बच्चर की कुर्बानिया अपने आँखों से देखी लिए अब भाने तुम्हारे लिए अच्छा फैसला किया है उन पे एक ही नगना बच्चर ने सही ला दिया आँखों में सुर्खी सी दोड़ गई जीनिया कुछ ना भोली वरशर उससे अंदर तक जानता था अब बच्चर बेहर गलत मेरे दिल में कोई उड़ थी अबबाने जबर्स्थी मेरी शादी करवा दि मुझे वक्ट चाहिए था अबबाने नहीं दिया मैं हीड होना चाहता था अब बिस्मिल हूँ अगर मैं अपनी शादी निभा रहा हूँ तो इसका ये मतलब नहीं है कि अबबा का फैसला सही दो इसका मतलब ये है कि बशरीक अच्छा मर्द है सीरे ने मुस्करा कर जिदाया हूँ बशरीक लिए सांस अदरखी जी अगर मेरे अंदर इनसानियत है क्योंकि मैं निभा करना जानता हूँ लेकिन मेरे शादी को मिसाल न समझा जाए हर मर्द बशर हाकिम नहीं होता हर मर्द में इतना होसला नहीं होता अबबा ने मेरे साथ सुल्म किया है आखरी बात उससे बारी दिल से गई थी चलावे ही था नौमादार हुई भाई तो तुम्हार वह थैंसम है बात चलाओ ना मेरी आखे पटपटा कर कहते है विंतियाई सहर लगी तुम क्रिस्टियन और मेरा भाई मुसल्मान कनवर्ट को रोगा एले किताब से निकाज आए से तुम बात तो शुरू करो वो मिसर हुई सीनिया ने आंके कोली सिंजेटी इससे देखा मेरी भाई की एक अटत बीवी भी है अब आगे बात बढ़ाऊ शराग कर तो शेसल इस चोपड़ी मिल्क पे भी बगड़ना करे फिर तुम्हारा भाई क्या चीज़ है ऐसा भी कोई हुपसूरत नहीं बेंगा है तुम्हारा भाई चलकर कहती ही वो बाई निकल थी जीनिया को यही जाए था उससार एक बार फिर कुर्सी की पुश पे किरा दिया अम्मा कहती थी शादी पे मेहनत करो अशार कहता था वह महा के इन एफ़र्ट्स ना करो यह वो पॉइंट था जहां जीनिया की तमाम सोचे खत्र हो जाती थी काश कोई उससे लफ़ इत्दाल की अगाही दे आए काश